नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। हिंदुस्तान की राजनीति के नटवरलाल और दिल्ली के Chief Minister Arvind Kejriwal की मुसीबतें ऐसी बढ़ गई हैं कि आम आदमी पार्टी के अंदर खलबली मची हुई है। क्यों? क्योंकि थ्री मेंबर कमेटी जिसे दिल्ली सरकार के ही प्रिंसिपल सेक्रेटरी होम लीड कर रहे थे, उन्होंने एक रिपोर्ट जमा की है। एक इन्वेस्टिगेशन, एक जांच करने का आदेश उन्हें एलजी की तरफ से दिया गया था, जिसके बाद उन्होंने Sukesh Chandrasekhar के आरोपों की जांच पड़ताल की और उन्होंने ये रिकमेंड किया कि सीबीआई से इसकी जांच होनी चाहिए और ये रिकमेंडेशन एलजी के पास पहुंच गया है। मतलब ये अरविंद Kejriwal के खिलाफ Sukesh Chandrasekhar ने जो आरोप लगाए हैं उसकी जांच सीबीआई करेगी और इस जांच में यह साबित हो जाएगा कि Kejriwal जो अपने आप को कट्टर ईमानदार कहते हैं वो वाकई ईमानदार हैं या फिर एक महाठग जो अपने आप को भगत सिंह की औलाद बताता है। आरोप क्या-क्या लगे हैं? आरोप यह है कि Sukesh Chandrasekhar एक ठग है जिसने यह दावा किया कि 50 करोड़ रुपए उसने अलग-अलग इंस्टॉलमेंट में Kejriwal तक पहुंचाए। शर्त क्या थी? अरविंद Kejriwal ने यह कहा था कि तुम ये 50 करोड़ रुपए दो, हम तुम्हें राज्यसभा भेजेंगे और आम आदमी पार्टी का साउथ इंडिया का हेड बना दिया जाएगा। साथ ही साथ आरोप क्या और लगे? आरोप यह भी लगा कि जब वो जेल के अंदर आया तो उससे उगाही की गई। सत्येंद्र जैन ने हमसे बहुत सारे काम करवाए, बहुत सारी चीजें, कई सारे गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स में किस तरीके से कट मारना है, किस तरीके से पैसे कमाने हैं, ये अरविंद Kejriwal, manish sisodia और सत्येंद्र जैन के इशारों पे इसने कई सारे काम किए। कुछ हुआ, कुछ नहीं हो पाया, लेकिन वो कहता है कि उसके पास सारे सबूत हाजिर है कि जिसे वो जांच कमेटी को, सीबीआई को देने को तैयार है। साथ ही साथ आरोप एक बहुत ही बड़ा लगा कि उसने ये कहा कि अरविंद Kejriwal एक सवेरे सवेरे जो घड़ी घर में अंदर पहनता है वो साढ़े तीन करोड़ रुपए की घड़ी है जिसके अंदर तमाम नौ ग्रह नजर आते हैं, जिसे साढ़े तीन करोड़ रुपए में दुबई से चार्टर्ड प्लेन से लाया गया। उस चार्टर्ड प्लेन में दो और घड़ियां आई जो सत्येंद्र जैन और सत्येंद्र जैन की पत्नी 50-50 लाख की दो घड़ियां भी वो लेकर के आया। कई सारे खुलासे, कई सारी चीजें Sukesh Chandrasekhar ने अरविंद Kejriwal के ऊपर आरोप लगाए। तो इसके बाद एलजी ने तीन मेंबर कमेटी बनाई और इस कमेटी को कहा कि जो आरोप लग रहे हैं इसका प्राइमा फेसी जाके चेक कीजिए कि क्या ये सही हैं। तो जो रिपोर्ट आई उस रिपोर्ट में जो कमेटी है उन्होंने कहा कि जो आरोप लगाए गए हैं वो ग्रेव और सीरियस हैं और इसकी जांच सीबीआई जैसे एजेंसी से करानी चाहिए। रिपोर्ट में बहुत सारी चीज डिटेल में बताया गया। रिपोर्ट में बताया गया Arvind Kejriwal was fully aware of these financial dealings and that he had paid Satyendar Jain 50 crore rupees in cash over the course of 3 to 4 installment at the farm of Kailash Gahlot, the transport minister of Delhi. Sukesh Chandrasekhar even claimed that Kejriwal, Jain, Gehlot attended the dinner celebration he hosted at the Hyatt Regency Hotel, Bhikaji Cama Place, once the full sum of 50 crore was paid in 2017. He had all of the WhatsApp conversation between him and Satyendar Jain confirming the amount, delivery date, delivery location, and that he would provide them as proof as and when requested by the agency conducting the investigation. ये तमाम चीजें रिपोर्ट में बताई गई है कि Kejriwal किस तरीके से उससे 50 करोड़ रुपए लिए, 3-4 इंस्टॉलमेंट में, कब कहां कैसे पैसा दिया गया, कैसे डिलीवरी होनी है, तमाम वो व्हाट्सएप चैट सत्येंद्र जैन के साथ, वो पूरा जायजा, पूरा सबूत वो उसके पास है जो आने वाले इन्वेस्टिगेशन के दौरान वो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को दे देगा। मतलब सीबीआई जांच होती है, ये व्हाट्सएप चैट, ये सत्येंद्र जैन के साथ वार्तालाप और भीकाजी कामा प्लेस में जो हयात होटल में Kejriwal उस डिनर पार्टी में शामिल हुए, उसका वीडियो अगर बाहर आ जाता है तो Kejriwal कहां मुंह दिखाएंगे?
क्योंकि इस रिपोर्ट में जो पैनल ने दिया उसमें यह भी बताया गया, Sukesh also told the committee members that every time he got the installment delivered to Satyendra Jain and Kailash Gehlot, I also wanted to convey the same to Mr. Arvind Kejriwal, and due to same, I was allowed to speak to Mr. Arvind Kejriwal after every delivery from the phone of Satyendra Jain. Sukesh went on record to assert that Satyendra Jain had introduced him to Manish Sisodia, the Deputy Chief Minister of Delhi, and that they had since kept in touch. A writ case was also filed in High Court, he added, and he mentioned that he had informed the Enforcement Directorate and CBI authorities of this as well. उसने कहा कि जब जब पैसे दिए जाते थे तब तब सत्येंद्र जैन मुझसे बात करवाया करता था अरविंद Kejriwal से। और वो जो डिनर पार्टी हुई थी जब 50 करोड़ रुपए पूरी तरीके से पे कर दिया गया था। कई सारे आरोप लगे हैं, चाहे वो अलग-अलग स्कीम के अंदर चाइनीज कंपनी के साथ बातचीत करना, कट के बारे में बातचीत करना, और तो और जो नई चीजें सामने आई है, जो Sukesh Chandrasekhar ने अपने चिट्ठी में लिखा है कि उसके ऊपर दबाव, उसको धमकी दी जा रही है। कुछ जय किशन के बारे में बताया कि लगातार उसकी तरफ से धमकी दी जा रही है, फोन नंबर भी उसने दिए कि उनके परिवार वालों से भी कहा जाता है कि अब आपको यह कबूल करना है कि आपने जितने भी आरोप लगाए वो BJP के कहने पे लगाए, और अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आप बेमौत मारे जाओगे, जान से मारने की धमकी दी जा रही है। उसे यह भी पहले प्रलोभन दिया गया कि तुमको, तुम मुंह खोलो, जितना पैसे तुम्हें चाहिए उतना पैसा मैं आपको दे दूंगा। ये पैसा Kejriwal, आम आदमी पार्टी, सत्येंद्र जैन की तरफ से ऑफर किया गया कि अपने सारे आरोप वापस ले लो और तुम पैसे ले लो और पंजाब के अंदर में कोई भी प्रोजेक्ट तुमको चाहिए तुम वो ले लो। ये चिट्ठियों में Sukesh Chandrasekhar ने ये सारी बातें बताई। लेकिन Sukesh Chandrasekhar ने कहा कि हम पीछे हटने वाले व्यक्ति में से नहीं हैं, इस तरह की धमकी से हमें कोई असर नहीं पड़ने वाला। और मैं आपको बता दूं कि इस पूरे खेल में किस तरह से सत्येंद्र जैन ने डीजी जेल के जरिए हर महीने दो महीने पे वो बारह करोड़, बारह लाख, पंद्रह लाख रुपए लिया करता था, उसकी भी डिटेलिंग इसने बताई। वो ये बता रहा है कि पैसे कहां दिए गए डीजी जेल को, किस पेट्रोल पंप पे दिया गया, कितने बजे दिया गया, कब दिया गया।
सबसे मज़ेदार बात यह है कि जो तमाम चीज़ें वो कह रहा है, वो ये दावा कर रहा है, वो ताल ठोक के कह रहा है कि जितने आरोप मैंने लगाए हैं उसको सब्सटैंशिएट करने के लिए हमारे पास पुख्ते सबूत हैं, अकाट्य सबूत मेरे पास है, जिसके बाद kejriwal के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं बचेगा इन आरोपों को एक्सेप्ट करने के अलावा। मतलब ये Sukesh Chandrasekhar के आरोप इतने गंभीर, इतने संगीन हैं कि kejriwal की राजनीति में पलीता लग सकता है। आम आदमी पार्टी का दंभ अहंकार वो गटर में जा सकता है। सीबीआई की जांच बहुत जल्द होगी, ऐसी खबर आ रही है, क्योंकि जो कमेटी बनाई गई वो कमेटी ने अपने रिपोर्ट में यही कहा है कि ये मामला, ये जो आरोप हैं, ये बड़े सीरियस किस्म के हैं, बड़ा ही ग्रेव है। कोई मुख्यमंत्री, कोई हेल्थ मिनिस्टर, कोई डिप्टी चीफ मिनिस्टर इस तरीके का पैसे का घालमेल करे, 420 का काम करे और खुद को कट्टर ईमानदार भी कहे, तो ये हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान के कानून के मुताबिक वो चल नहीं सकता। एक तो लोक लज्जा, जनभावना, साथ ही साथ kejriwal ने कई सारे कानून को भी तोड़े हैं। सीबीआई की जांच से ये पता चल जाएगा देश को, दिल्ली के लोगों को, पंजाब के लोगों को कि ये अपने आप को कट्टर ईमानदार कहने वाला व्यक्ति ये वाकई कट्टर ईमानदार है या फिर कोई महाठग है जो अफवाह सोशल मीडिया और मीडिया के प्रपंच के द्वारा अपने आप को ईमानदार साबित करने में जुटा हुआ है। इस जांच से दूध का दूध पानी का पानी जल्द होगा, ये उम्मीद रखनी चाहिए। हमारी नज़र इस तरह की तमाम खबरों पर बनी रहती है। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।